Very good morning all of you. Very good morning all of you. मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? अभी वेबकैम ऑन हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम लग रहा है उसमें। मैंने सोचा वो डिले करने से अच्छा है कि मैं वीडियो शुरू कर देता हूँ। वेबकैम जब ऑन होना होगा हो जाएगा, तो थोड़ा सा उसके लिए कोऑपरेट कर लेना, ठीक है? अभी वेबकैम ऑन कर रहा हूँ मैं, तब तक बस मुझे ये बता दो कि आवाज़ आ रही है, क्लियरली ऑडिबल हूँ सभी लोगों को? क्या मैं क्लियरली ऑडिबल हूँ? क्या मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों तक? क्लियरली ऑडिबल हूँ या नहीं, इतना बता दीजिए। चलो ठीक है, ओके then. न्यू मंथ अपना आज शुरू हुआ है, मार्च का पहला दिन है, तो अब शुरुआत करते हैं। आज कल तक हमने 20 अपने सेशंस कंप्लीट किए थे ना, 100 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए थे। आज हम ट्वेंटी फर्स्ट सेशन करेंगे और एक सौ एकवां क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। चलो मैं तब तक वेबकैम का कुछ करता हूँ ज़रा, एक मिनट का। हम्म, सही है। चलो अभी ऑल सेट है ना, ठीक। अब शुरू करते हैं। Welcome to let's crack bank exam. मेरा नाम है शुभम, आपका reasoning mentor. Okay, and Unacademy के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना is a very must task, ठीक है। एंड साथ ही साथ Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक description में गिवन है। और एक और लिंक मिलेगा आपको Shubham Garg Course के नाम से, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, मेरी Unacademy की प्रोफाइल का लिंक है वो, ठीक है। अगर Subscription अभी तक परचेज नहीं किया है, बट अगर प्लान है कि Subscription परचेज करना है तो मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ परचेज करो। और कहाँ मिलेगा वो? गर्ग कोड इस्तेमाल करके मिलेगा। एक बार कांटेक्ट कर लीजिएगा। और अभी यार देखो टेन परसेंट ही है, ठीक है, बहुत जल्दी ये जो डिस्काउंट परसेंट है वो फाइव परसेंट हो जाएगा, तो उसका इंतजार मत करो कि कब पांच परसेंट होगा, जल्दी से जल्दी दस परसेंट के डिस्काउंट रेट पे ले लो। और अगर मैक्सिमम चाहिए तो एक बार बात कर लेना।
ओके, हमारा ये मॉक पेपर सेवनटीन्थ आज होगा साढ़े छह बजे एक मार्च को। अब भैया देखो, एक ट्वीट चला था, बहुत बहुत ज्यादा ट्वीट चला था बहुत तगड़े तरीके से। मैं सपोर्ट में हूं उसके, मैंने भी किया था, मैं सपोर्ट में हूं, लेकिन एक चीज हमें यह भी समझनी पड़ेगी कि अगर हमें रोजगार चाहिए तो उसके लिए हमें पढ़ना भी पड़ेगा, है ना। अगर वैकेंसीज कम हो रही हैं तो उस पर आंदोलन करने से अच्छा है, मतलब आंदोलन करिए, बट साथ ही साथ एक साथ ये भी हमें दिमाग में रखना पड़ेगा कि उसके लिए यार हमें पढ़ना भी पड़ेगा अगर रोजगार चाहिए तो, ठीक है। क्योंकि अगर वैकेंसी कम हो रही है और हमारे आंदोलन करने से बढ़ भी जाएंगी तो उतनी नहीं हो पाएंगी जितनी पहले आती थी, लिमिटेड ही रहेंगी, है ना। और उसमें आपको अगर जंग जीतनी है तो पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि बच्चा बहुत ज्यादा काबिल हो गया आज की डेट में, बहुत ज्यादा काबिल हो गया है। समझ में आ गया ना? तो अपने आप के अंदर भी थोड़ा सा सुधार करना है। सब कुछ गवर्नमेंट के हाथ में नहीं होता है, या फिर सारी कमियां या सारी गलतियां गवर्नमेंट की नहीं होती, हमारी भी कुछ ना कुछ कमियां होती हैं, हमें उन्हें सुधारना पड़ेगा। डे ट्वेंटी वन और पहला सवाल आपके सामने है, एक सौ एकवां क्वेश्चन। शुरुआत के एक दो क्वेश्चन आपको हल्के लगेंगे, फिर आगे जाके आपको थोड़ा सा मजा चखाया जाएगा। तो क्वेश्चंस का लेवल ठीक ठीक रखा गया है आज, ऐसा नहीं है कि कोई बहुत ज्यादा हल्का कोई बहुत ज्यादा भारी। हाँ, लेवल रखा गया है कि हाँ आप ये पांच पजल्स जो आज मैं कराऊंगा ये आप पीओ में एक्सपेक्ट कर सकते हो। आप कहोगे सर ये तो बहुत आसान पजल है, ये कैसे पीओ में आ जाएगी? तो पीओ में सारी पजल टफ नहीं आती, सारी पजल ट्रिकी नहीं आती है, आसान पजल भी आती है और वो आपके आखिरी में रखी होती है, आखिरी के क्वेश्चंस में रखी होती है, वहां तक आप पहुंच ही नहीं पाते हो, शुरुआत की पजल में ही फंस के रह जाते हो। तो आसान पजल भी आती हैं, इनको करिए। अपने आप को मैं साइड हटा रहा हूं, तीन मिनट का टाइम शुरू हो रहा है।
मैक्सिमम लोगों का सोल्यूशन हो गया है, सॉल्व उन्होंने कर लिया है, तो अब हम इसका सोल्यूशन देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अच्छा, अभी अगर शेयरिंग नहीं किया यार तो शेयरिंग कर दीजिए प्लीज, हम्बल रिक्वेस्ट है। नाइन पर्सन्स की एक बार सेटिंग तैयार करो फटाफट से, जिनका नहीं हुआ है ध्यान से देखते रहना कि कैसे करते हैं। ये नौ पर्सन्स की सीटिंग तैयार कर ली आपने, आमने सामने बनाने की कोशिश किया करो, ये देखो आमने सामने है, ठीक, और इसके बाद ये इकलौता जो है वो अकेला बचा है। लिखा है G is fourth to the left of F. अच्छा, सभी लोग कहां देख रहे हैं? सेंटर की तरफ देख रहे हैं, तो एफ के लेफ्ट में जी है फोर्थ नंबर पे। Who is second to the right of E, मतलब कि ई के राइट साइड में कौन है? एफ है, ठीक है। अच्छा, फिर लिखा है H is four to the right of E, तो fourth to the right of E है एच, तो एच यहां पे आ जाएगा। Okay, and is second to the left of D, मतलब कि H is second to the left of D, तो डी के लेफ्ट साइड में एच है सेकंड नंबर पे। Okay, C is fourth to the right of D, तो डी के राइट में एक, सॉरी डी के राइट में इधर साइड आएगा, एक दो तीन और सी यहां पे आ जाएगा। A is not an immediate neighbour of D and G, तो ए यहां पे नहीं है, ए यहां पे नहीं है, तो ए तो यहीं पे बचा। फिर बोल रहा है कि B is third to the right of I, तो आई के राइट में बी यहां पे आ जाएगा। बहुत ही सिंपल सा सवाल था, बहुत सिंपल सा था ना। तो अब आगे चलते हैं, थोड़ा सा धीरे धीरे लेवल को इंक्रीज करते हैं। वार्म अप हो गया ना, अब अगले पे आ जाओ।
102, 10 पर्सन्स हैं और एक स्ट्रेट लाइन में बैठे हैं, 4 देख रहे हैं साउथ में और 6 देख रहे हैं नॉर्थ में। सब कुछ बता दिया है, शुरू हो जाओ।
हाँ भाई, एक का आया है डन सर, बट आंसर नहीं आया। आंसर भेजना मस्ट होता है। यहाँ पे तो एक एक लेटर है ना पर्सन्स के नेम में, तो हम आंसर भेज सकते हैं ना। लाइन से सिर्फ नाम लिख, मतलब लेटर्स लिख दो, नॉर्थ साउथ छोड़ दो, वो अंडरस्टैंडिंग है कि हाँ भाई चलो अगर ऑर्डर सही है तो नॉर्थ साउथ भी सही होगा। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। अब हम देखते हैं दस पर्सन्स हैं और कुछ लोग नॉर्थ कुछ लोग साउथ, छह लोग साउथ देख रहे हैं, चार लोग नॉर्थ देख रहे हैं, सॉरी चार लोग साउथ देख रहे हैं और छह लोग नॉर्थ देख रहे हैं। Any two of the friends who faces south are neither immediate neighbours nor in the extreme ends. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसकी मदद से आपको बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है। आगे चलो, लिखा है M sits fourth to the right of S, तो एस के राइट में एम है फोर्थ नंबर पे। अब मुझे नहीं पता एस किधर देख रहा है, अभी मैंने बाय डिफॉल्ट नॉर्थ लेके चला है। And fourth to the right of N, अच्छा जी, तो एम जो है एन के भी फोर्थ राइट में है। अब इनमें से कोई तो एक साउथ और कोई तो एक नॉर्थ देख रहा है ना, तो सिनेरियो क्या-क्या बन सकते हैं ये समझो, समझना अभी। एस एक दो तीन, फिर एम एक दो तीन और एन, और इसका एक उल्टा सिनेरियो भी बन सकता है, एन यहां पे एक दो तीन एम एक दो तीन और एस, ये बन सकता है, दो सिनेरियो बन सकते हैं ना। अभी हमको क्या बोला है कि एस के राइट साइड में एम है, तो एस का राइट कब होगा, जब ये नॉर्थ देखेगा, और एन का राइट कब होगा, जब ये साउथ देखेगा। सेम, सेम सिनेरियो यहां बनेगा, जब ये नॉर्थ देखेगा और जब ये साउथ देखेगा। इतना क्लियर है। अब इसको हम हटा दें, हमारे यहां पे कितने लोगों की सिटिंग तैयार हो गई, नौ पर्सन की सिटिंग तैयार हो गई। अब एक इंसान यहां पे आएगा कि यहां पे आएगा, ये पता लगाना बहुत जरूरी है। तो ये क्या अभी हम पता लगा पाएंगे, बताओ क्या अभी हमको पता चल पाएगा कि कौन एक इंसान एस के साइड में जाएगा कि एन के साइड में? अभी, अभी तक की इंफॉर्मेशन के हिसाब से हम ये पता लगा पाएंगे कि यहां पे एक पर्सन आएगा कि यहां पे एक पर्सन आएगा, बताओ जरा जल्दी से।
जरा मुझे इतना सा बता दो, क्या अभी मुझे पता चल पाएगा? अभी तक मैंने आगे की कोई चीज नहीं पढ़ी है, क्या अभी मुझे पता चल पाएगा कि एन के साइड में एक बंदा आएगा कि यहां पे एस के साइड में एक बंदा आएगा? क्या अभी मैं पता लगा सकता हूं? मुझे नहीं पता आप लोगों को ये आइडिया है या नहीं, लेकिन हाँ मैं अभी पता लगा सकता हूं। कैसे लगा सकता हूं? ऊपर एक लाइन लिखी थी कि जो साउथ देख रहे हैं वो एक्सट्रीम एंड पे नहीं है, जो साउथ देख रहे हैं वो एक्सट्रीम एंड पे नहीं है। अगर मैंने यहां पे एक पर्सन को एड ऑन कर दिया तो ये साउथ देखने वाला बंदा एंड पे हो जाएगा। इसीलिए मुझे पता है कि हाँ भाई मैं अब जो कैंडिडेट ऐड करूंगा वो यहीं पे ऐड करूंगा, इधर ऐड नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे इसको, ये साउथ फेसिंग को एंड पे नहीं रखना है। इतना क्लियर हो गया ना? ये चीज पता होना बहुत जरूरी है, ठीक है ना? यहीं से हमको पता चल रहा है। आगे देखो, S sits on the immediate left of O, तो O के इमीडिएट लेफ्ट में है S। अब S अगर यहां पे है तो O यहां पे आएगा और O के इमीडिएट लेफ्ट में, O यहां पे आएगा O के इमीडिएट लेफ्ट में। आप कहोगे सर क्या O यहां नहीं आ सकता है, O के इमीडिएट लेफ्ट में हो जाएगा, O यहां भी तो आ सकता है सर, ये वाला केस भी तो बन सकता है। मैं कहूंगा नहीं बन सकता। क्यों? क्योंकि बोला है any two friends who faces south neither immediate neighbours, तो इमीडिएट नेबर नहीं है, ये दोनों साउथ फेसिंग हो जाएंगे ना, तो इमीडिएट नेबर हो जाएंगे, वो हमें करना नहीं है। तो ये नॉर्थ फेसिंग और ओ के इमीडिएट लेफ्ट में। फिर लिखा है T sits adjacent to V and U, तो वी और यू का इमीडिएट नेबर है T and both of them faces south, मतलब कि ये दोनों जो है वो साउथ फेस कर रहे हैं। अब मुझे एक बात बताओ, क्या वी और टी यहां पे आ पाएंगे? नहीं आ पाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर वी, सॉरी, वी और यू, वी और यू अगर यहां पे आए, बीच में आया टी, तो ये दोनों कहां देख रहे हैं? साउथ में, और ये दोनों फिर पड़ोसी हो जाएंगे ना, साउथ फेसिंग। इसीलिए हम क्या करेंगे, हम यहां पे लेके जाएंगे वी, यू और टी। अब वी और you swap हो सकते हैं, वी और you swap हो सकते हैं, लेकिन टी तो यहीं पे आएगा ना, तो वी और यू को अभी निग्लेक्ट करते हैं, वो बाद में देखेंगे। Same as it is, V और यू यहां पे आएंगे तो टी तो यहीं पे आएगा, फाइनलाइज हो गया। आगे चलो, P sits second to the left of R, तो आर के लेफ्ट में पी है सेकंड नंबर पे। U and P are not immediate neighbours of N, मतलब क्या है, you immediate neighbour नहीं है एन का, तो यू यहां पे आएगा, वी यहां पे, यू यहां नहीं आएगा, वी यहां आएगा, यू यहां पे। क्लियर है? अच्छा, अभी ये वाली चीज देखो, ये चीज देखो, ये चीज पी और आर में एक का गैप है। इस वाले सिनेरियो में देखो पी और आर में एक का गैप कहीं पॉसिबल है? पी और आर में कहीं पे भी एक का गैप पॉसिबल नहीं है, इसको हटा दो, गया काम से।
यहीं पे पी और आर का गैप पॉसिबल है और मुझे आर को यहाँ पे रखना पड़ेगा। हम्म, अभी रुको, ये साउथ फेसिंग है, ये साउथ फेसिंग है, है ना। अब समझना, Q and R face the same direction, तो Q और R जो है वो सेम डायरेक्शन देख रहे हैं। हमारे पास में साउथ फेसिंग वाले कितने लोग आ गए? हमारे पास में साउथ फेसिंग वाले तीन लोग आ गए, और हैं कितने साउथ फेसिंग वाले? चार लोग हैं, यहाँ लिखा है चार लोग हैं, है ना। तो अब अगर हमारे पास तीन आ चुके हैं साउथ फेसिंग वाले, तो हमें सिर्फ एक चाहिए ना, एक चाहिए साउथ फेसिंग का। और Q और R दोनों सेम देख रहे हैं, मतलब ये कहाँ देखेंगे? ये देखेंगे नॉर्थ फेसिंग में। अगर R नॉर्थ फेसिंग में है तो R नॉर्थ फेसिंग में, R नॉर्थ फेसिंग में तो R यहाँ पे, P यहाँ पे, ये नॉर्थ फेसिंग, और यहाँ पे कौन आ जाएगा? यहाँ कौन आ जाएगा? यहाँ पे बचा हुआ कौन आएगा? Q, हाँ Q आएगा, ठीक है। और R और Q सेम देख रहे हैं तो ये भी नॉर्थ देखेगा, ये साउथ देख रहा है तो अब इसी को बचा हुआ साउथ बना सकते हैं क्योंकि पड़ोसी साउथ हो नहीं सकते। तो ये नॉर्थ, ये नॉर्थ, बाकी सब बेकार। ये आपका फाइनल डायग्राम बनेगा। आई होप समझ में आया होगा कि हाँ किस तरीके से सॉल्व करना था। हम्म, ठीक है। अरे Agam, any of the two friends, any of the two friends मतलब है कोई भी दो दोस्त एक साथ नहीं है, एक साथ नहीं, कोई भी दो दोस्त एक साथ नहीं है, सिर्फ दो दोस्त नहीं, कोई भी दो दोस्त एक साथ नहीं, कोई भी, कोई भी हो सकते हैं वो दो दोस्त एक साथ नहीं है, मतलब कि कोई भी साउथ फेसिंग वाला एक साथ नहीं है, पहली बात। दूसरी बात क्या लिखा है, nor sits at any extreme end, मतलब कि साउथ फेसिंग वाला बंदा कोई भी एक्सट्रीम एंड पे नहीं है, एक्सट्रीम एंड पे जो होंगे वो नॉर्थ फेसिंग वाले होंगे, ठीक है। प्रणाम आकाश। आगे चलते हैं, ये इसका एक करेक्ट ऑर्डर है, अगर नहीं मैं नहीं छुपा रहा हूं, ठीक है ना, मतलब पूरा विजिबल है, मेरे से नहीं छुप रहा है वो क्वेश्चन का आंसर, ठीक है ना। तो ये इसका सही आंसर है, सही इसकी टेबल बनेगी। इसी तरीके से अगर बनाया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बनाया है इस तरीके से तो थोड़ा सा यार इन चीजों पे ध्यान दो कि क्वेश्चन आसान था, आप भी शायद समझ रहे होगे क्वेश्चन आसान था, बस थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड की जरूरत थी। ओके, हमारा मॉक पेपर सेवनटीन्थ आज रहेगा साढ़े छह बजे अनअकैडमी के एप्लीकेशन पर, फ्री ऑफ कॉस्ट है पूरा का पूरा, शेयर जरूर करिएगा। और भैया रोजगार चाहिए तो उसके लिए पढ़ना पड़ेगा, तो आइए और लीडर बोर्ड पे अपना नाम दर्ज कराइए। चलिए अगले पे चलते हैं, question number 103, circular table है एंड करिए।
हाँ भाई ये तो आसान था, इसका आंसर नहीं आया अभी तक, ऐसा क्यों? ये तो क्वेश्चन आसान था यार, इजी सा क्वेश्चन था, क्या हुआ? चलो सॉल्व करते हैं। एट पीपल हैं are sitting around the circular table, तो आठ पर्सन की भैया जल्दी जल्दी सेटिंग बना लें, बना ली जल्दी जल्दी सेटिंग। दिया तो है, नहीं आया है, नहीं आया है आंसर भाई। अ, दीक्षा का आया गुड मॉर्निंग, फिर वरुण का आया दिया तो है, वो नहीं आया है, लेकिन निकिता का आंसर आया है ग्राफिक्स ग्राम गौरव, इनका इजी बस लिख के आया, बाकी कुछ नहीं। आंसर सिर्फ निकिता पटीदार का आया, बाकी किसी का नहीं आया। I am really sorry but मेरे पास आंसर नहीं आया है, मुझे माफ करिएगा, बट हमारे पास आंसर नहीं पहुँचा है, ठीक है। स्वाति अग्रवाल का भी आंसर आ गया। चलो अब देखते हैं, मुझे पता है यार इजी है, आप लोगों ने कर लिया होगा, मुझे उसमें कोई भी संदेह नहीं है। Two of them S and T are facing towards the centre while other facing the, while facing outside the centre, ठीक है। तो एस और टी इनसाइड देख रहे हैं, आगे चलते हैं। Y sits second to the left of W. अब डब्ल्यू कहाँ देखेगा भैया, कहाँ देखेगा? बाहर देखेगा ना, तो डब्ल्यू को बाहर दिखाओ, बाहर का रास्ता, और इसके लेफ्ट साइड में वाई को बिठा दो बाहर का रास्ता दिखाते हुए। Only one person sit between S, नहीं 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 नहीं, यहाँ पे आ जाओ। S sits second to the left of Y, तो एस यहाँ पे आ जाएगा। Only one person between S and Z, तो जेड यहाँ आ जाएगा, ये अंदर देखेगा, ये बाहर देखेगा, ठीक। आगे देखते हैं, T is sits to the immediate right of S, तो एस के इमीडिएट राइट में टी आ जाएगा यहाँ पे, और टी भी अंदर देखेगा। T is not an immediate neighbour of Y, वो तो पता है। V is not an immediate neighbour of Y, V is not an immediate neighbour of Y, तो वी यहाँ पे आ जाएगा। Both the immediate neighbour of X faces towards outside. अच्छा ये भी बाहर देखेंगे भाई साहब, ये भी बाहर देखेंगे भाई साहब। अगर एक्स को यहाँ रखते हैं तो दोनों इसको पड़ोसी, कौन, ये दोनों पड़ोसी, एक अंदर देख रहा है एक बाहर देख रहा है, तो अपना काम खराब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ लिखा है एक्स के दोनों पड़ोसी बाहर देखेंगे, तो एक्स को मुझे यहाँ रखना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा S T U U U U, U यहाँ आ जाएगा, ठीक है ना। बहुत ही इजी सा था।
क्योंकि तुम लोगों ने, क्योंकि पता है तुम लोगों ने लाइक नहीं किया सेशन को, शेयर नहीं किया, इसीलिए तुम लोगों के आंसर नहीं आ रहे हैं। ठीक है, ऊपर वाला भी देख रहा है कि हाँ ये बस मजे मजे में पढ़ता हुआ चला जा रहा है, तो इसके आंसर नहीं भेजूंगा मैं। समझ में आई? तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, तभी आंसर आएगा। राधिका मिश्रा, ग्राफिक्स ग्राम, वरुण और आगम। अब कहोगे लाइक कर दिया, लाइक कर दिया होगा तो शेयर नहीं किया होगा, तो शेयर भी कर दो, ठीक है। और शेयर भी कर दिया हो तो रोज नहीं आते होगे, कुछ लोग हैं आज मुझे दिख रहे हैं जो रोज नहीं आते हैं, कभी-कभी बस ईद का चांद बन के आ जाते हैं। तो भैया उनके लिए ये सवाल है, थोड़ा सा अच्छे लेवल का सवाल लेके आया हूं। यहाँ पे आपको जेंडर भी पता लगाना है और उनके साथ साथ जोड़े, वैवाहिक जोड़े भी पता लगाने हैं। फोर कपल्स हैं, तो ये कौन से कपल हैं, मतलब कौन कौन किस किस का पति है और पत्नी है, वो पता लगाना भी इसमें बहुत जरूरी है, उसी के बेसिस पे बन पाएगा ये। तो अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, स्क्वायर टेबल है, जल्दी करो।
टाइम फ्लाइज, समय ऐसे ही उड़ता है। आसान आसान क्वेश्चन दे रहा था तो मजे मजे में कर रहे थे ना, बीच में ये क्वेश्चन भारी दे दिया, हालाँकि उतना भारी नहीं है, इजी है, चीजों को बस दिमाग में रखोगे तो हो जाएगा, ठीक है ना। चलो सॉल्व करते हैं। आठ, सॉरी चार कपल है, मतलब आठ लोग हैं स्क्वायर टेबल में, in such a way that four person sit at the corners and four in the middle of the corner, middle of the sides, ठीक है। द वन कॉर्नर पे है जो सेंटर देख रहे हैं, कॉर्नर वाले सेंटर देख रहे हैं और साइड वाले बाहर देख रहे होंगे फिर। चलिए अब शुरू करते हैं क्वेश्चन का आंसर बनाने के लिए। लिखा है two males sit in the middle of the sides and two at the corner. चार मेल हैं, चार का पहले तो चार ही मेल होंगे, तो दो जो है वो कॉर्नर पे बैठे हैं, सॉरी सॉरी साइड्स पे बैठे हैं, और दो जो है वो कॉर्नर पे बैठे हैं, ठीक है। J sits second to the right of P, P sits in the middle of any side, ठीक है। अगर P मिडिल पे बैठा है और P के राइट साइड में J है तो यही सिनेरियो बनेगा, इसके अलावा तो कुछ नहीं बन सकता। इतना तो सबने कर लिया होगा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, आगे चलो। फिर लिखा है J sits, sorry L sits fourth to the left of his wife and his wife is not an immediate neighbour of J and P, ठीक है। तो J और P की, सॉरी L की जो वाइफ है वो J और P का पड़ोसी नहीं है, हम्म, तो एल की वाइफ कहां कहां आ सकती है? यहीं पे आ सकती है ना, इन्हीं तीनों जगहों में एल की वाइफ को हम रख सकते हैं, कहीं पे भी रखेंगे, इन्हीं तीनों जगहों में से कहीं रखेंगे। और फिर बोला क्या है, बोला यह गया है कि एल जो है वो फोर्थ नंबर पे है लेफ्ट साइड में उसकी वाइफ के। अगर यहां रखा तो फोर्थ नंबर आएगा यहां, पॉसिबल नहीं है क्योंकि एल यहां पे चाहिए ना, एल पॉसिबल नहीं है। अगर यहां पे एल की वाइफ को रखा तो फोर्थ नंबर पर एल को यहां रखना पड़ेगा, पॉसिबल नहीं है। तो पता क्या चला हमें कि एल की जो वाइफ है वो यहां पे रहेंगी और इनके लेफ्ट साइड में एल रहेगा यहां पे, और एल क्या हो जाएगा, मेल हो जाएगा क्योंकि एल इज द हस्बैंड। अच्छा हाँ सॉरी, तो इसको ऐसे कर दो, पी यहां कर दो, जे यहां कर दो, अभी ठीक है, हाँ सही है सही है सही है सही है, वो गलत हो गया था, गलत हो गया था, ठीक है, थैंक यू सो मच। चलो अभी सही है, अभी कोई दिक्कत नहीं है ना, सब कुछ सही हो गया, एकदम सेट बैठ गया है। ओके आगे देखते हैं, हिज वाइफ, ठीक है। फिर लिखा है K sits third to the left of her husband, K does not sit at the corner. अब के कहां पे है, के मिडिल पे है, और लिखा है K sits third to the left of her husband, मतलब के इज अ फीमेल पहली बात, और के मिडिल पे है, ठीक है, तो मिडिल पे है, या तो यहां आएगी के या फिर यहां पे आएगी, है ना। K does not sit at any of the corner. तो के के लेफ्ट साइड में, के के लेफ्ट साइड में उसका हस्बैंड बैठा है, यहां पे आ गया हस्बैंड। और अगर के को यहां रखा तो उसका थर्ड लेफ्ट यहां पे आ जाएगा जो कि ये होगा, और ये एल जो है ये इसका हस्बैंड है, के का हस्बैंड नहीं है। यहां पे कोई भी इंसान होगा उसका हस्बैंड है, के का हस्बैंड नहीं है। तो के को मुझे यहां रखना पड़ेगा और इसके इधर साइड में के का हस्बैंड आएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। Only M sit between K and Q, तो Q यहां पे आ गया और M यहां पे आ गया, ठीक है। Q is the husband of J, तो Q is the husband of J, ठीक है। अच्छा यहां पे क्या बोला, K is the wife, तो K वाइफ हो गई। अब अगर ये दोनों फीमेल हैं और मुझे दो लोग मिडिल पे हस्बैंड रखने या फिर मेल रखने, तो P को मुझे मेल बनाना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा। अच्छा ये दोनों मेल हो गए हैं तो इन दोनों को फीमेल बनाना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, ठीक है। आगे लिखा है N is the male, तो N यहां पे आ गया जो कि मेल हो गया, ठीक है, और उसके बाद बचा हुआ O यहां पे आ गया, ठीक है।
अब आप एक बात याद रखना हमेशा, इस टाइप के क्वेश्चन में आपको यह पता होना बहुत जरूरी है कि किसका कौन कपल है। जैसे कि Q और J कपल है, ठीक है, L और M कपल है, K और N कपल है, इसके बाद बचा हुआ क्या, P और O कपल हो जाएगा। तो ये कपल बहुत जरूरी है पता होना, क्योंकि किसी किसी में क्वेश्चन में पूछ लेगा, पाँच क्वेश्चंस में से कोई एक क्वेश्चन पूछ लेगा कि कौन इनमें से बताओ कपल नहीं है। मान लो कि ये चार ऑप्शन है और एक और ऑप्शन दे दिया पी के, है ना। तो अब आपको बताना है कि हाँ यार ये पी के जो है ये कपल नहीं है, बाकी सब कपल है। तो ये पता कब होगा, जब आपकी कॉपी में लिखा होगा, रफ शीट में लिखा होगा, है ना। तो क्वेश्चन को बनाने के बाद में कपल को भूल मत जाना, कपल को बनाना बहुत जरूरी, मतलब अपने पास रखना, वरना फिर आपको दिक्कत होगी। ठीक, क्वेश्चन समझ में आ गया। यहाँ पे मैंने सिर्फ और सिर्फ ये, अ, लेटर्स लिख दिए हैं, ये कहाँ कौन बाहर देख रहा है, कौन अंदर देख रहा है, या फिर, अ, कौन मेल है कौन फीमेल है, वो यहाँ पे नहीं लिखा है, बट पिछले वाले सोल्यूशन में तो हमने बता ही दिया था। तो समझ में आया क्वेश्चन? अगले क्वेश्चन पर चलें, बताइए अगले क्वेश्चन पर चलें, जल्दी से बताओ। क्यू फिर ये क्यू का क्या मतलब है? क्वेश्चन फिर से एक्सप्लेन कर दूँ कि क्यू को एक्सप्लेन कर दूँ कि क्यू कहाँ रखा? लास्ट क्लियर नहीं है। अब समझो एक बार, इतना तो क्लियर होगा ना कि पी के राइट साइड में जे है, ठीक है, और एल की जो वाइफ है उसके लेफ्ट साइड में चौथे नंबर पर एल है, तो एल क्यों यहाँ पे रखा ये पता होगा, ठीक। <clears throat> आगे चलो, लिखा है K is third to the left of her husband and K does not sit at the corner. तो के को यहाँ मैं नहीं रख सकता, के को यहाँ नहीं रख सकता, के आएगा कहाँ पे? के सिर्फ और सिर्फ मिडिल पे आएगा ना। और बोला है K is third to the left of her husband. हम्म, ठीक है, ठीक है। एक्चुअली मेरे को समझ में आ गया कहाँ पे आप लोगों को दिक्कत हुई होगी। एक्चुअली मेरी अप्रोच गलत हो गई थी, मैंने के के लेफ्ट साइड में थर्ड नंबर पे हस्बैंड को रख दिया था, बट दोनों का काम वही बना, क्योंकि इधर से थर्ड नंबर पे लेके जाओगे ना तो यहाँ पे ये आ रहा है इनसाइड फेसिंग, ये आ रहा है आउटसाइड फेसिंग, तो दोनों का जो है साइड सही बन, बन मतलब वो बाई चांस सही बन गया।
देखो के को मुझे या तो यहाँ पे रखना है या फिर यहाँ रखना है, ठीक है। तो इसका जो हस्बैंड है, के का जो हस्बैंड है, उस हस्बैंड के लेफ्ट साइड में थर्ड नंबर पे है के। अगर के का हस्बैंड यहाँ लिया तीन छोड़, मतलब तीसरे नंबर पे, तो इसके राइट साइड में हो गया ना के, तो ये तो हो नहीं सकता, ठीक है। इधर ले नहीं सकते क्योंकि ये इंसान जो है ये इसका हस्बैंड है, के का नहीं है, इसका है। यहाँ पे जो भी इंसान होगा इसका हस्बैंड है, ठीक है। अब इस वाले केस में के के इधर से तो आएगा नहीं क्योंकि यहाँ से तो राइट हो जाएगा, इधर से ही आएगा ये लेफ्ट, इसीलिए यहाँ पे के का हस्बैंड रहेगा, ठीक। आगे लिखा था only one person, only M sits between K and Q. तो के और क्यू के बीच में है एम, तो क्यू को मुझे यहाँ रखना पड़ेगा और एम को यहाँ रखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ तो आ नहीं सकता ना क्यू, है ना। तो इसीलिए एम यहाँ पे आ गया और ये है फीमेल क्योंकि ये किसी की वाइफ है। आगे लिखा था कि Q is the husband of J, तो Q is the husband of J, तो जे हो जाएगी फीमेल, ठीक। एन लिखा है मेल, तो अब एन कहाँ जाएगा, अब ये समझना। देखो हमें ऊपर बोला गया था कि दो लोग, ये two male sit in the middle and two at the corner, तो मिडिल पे हमारा एक फीमेल हो गया, एक फीमेल हो गया, एक मेल हो गया। अब मुझे एक और मेल चाहिए ना मिडिल पे, तो ये मेल हो जाएगा। और दो कॉर्नर पे बैठे हैं तो दो कॉर्नर पे हमारे ऑलरेडी हो चुके हैं ये दोनों मेल, तो ये फीमेल बचा, ठीक है। जेंडर आपने पता लगा लिया। अब आपको बोला है एन इज अ मेल, तो एन यहीं पे आएगा क्योंकि वो मेल है, और बचा हुआ ओ यहाँ पे आ जाएगा। इस तरीके से कंप्लीट किया था, ठीक है। आगे चलो, लास्ट सवाल बचा है, उससे पहले बता दे रहा हूँ भैया मॉक में जरूर आना है। सेवनटीन्थ नंबर का मॉक है आज। 105वां क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन कर लीजिए जल्दी से।
चलो भैया अभी करते हैं इसका सोल्यूशन। ठीक है, एक आंसर आ गया है अभी तक, बाकी देखते हैं, किसी का आंसर अभी तक आया नहीं है, बट देखते हैं। इजी सा क्वेश्चन है। स्टार्टिंग के अच्छा मैंने चीजें हटा दी हैं बिकॉज मेरे पास जगह कम थी, तो एक बार यहाँ देख लेते हैं। Person shifts his home and packs his household stuffs in 10 boxes A B C D E F G H. ठीक है, ही arranges the box and keep one above the other. ठीक है, ईच बॉक्स कंटेन अलग अलग, उसके बॉक्स में अलग अलग आइटम्स हैं, और फिर उसके बाद जो है कहानी अपनी शुरू हो गई है। ठीक है, चलो अब पहला लाइन पढ़ते हैं। Box A contains blanket and is kept at the top. तो ए यहां पे आ जाएगा और ब्लैंकेट यहां पे आ जाएगा। फिर लिखा है there are 6 boxes between A and H. तो 6 बॉक्सेस हैं ए और एच में, तो एच यहां पे आएगा और एच क्या, अ, कंटेन करता है, फ्रेम्स कंटेन करता है। Only one box is between I and utensils. Okay, only one box is kept between I which contains utensils. Sorry, क्या लिखा है, only one box is kept below box I which contains utensils. तो आई यहां पे आ जाएगा, इसके नीचे सिर्फ एक बॉक्स है और यूटेंसिल्स यहां पे आ जाएंगे। ठीक है, इसके बाद लिखा है there are 4 boxes kept between I and the one who likes shoes. तो 2 और 2 यहां पे, शूज यहां पे आ जाएंगे क्योंकि आई और शूज के बीच में 4 बॉक्सेस हैं। The box contains pulses is kept above cereals and which contains which is kept above shoes. ठीक है, तो सीरियल्स यहां पे आ जाएंगे एंड पल्सेस यहां पे आ जाएंगे। हाँ, 3 लोगों का आंसर आ गया है। फिर लिखा है E contains pulses and B contains cereals. There are 3 boxes between I and C. तो आई और सी के बीच में 3 बॉक्सेस है which contains clothes. ठीक है, box F is kept immediately between B and C. तो बी और सी के बीच में एफ कंटेन मतलब बॉक्स केप्ट है। ठीक है, box D is kept immediately above G. तो जी के तुरंत ऊपर डी है which contains books. तो G contains books, J does not contains socks. तो सॉक्स यहां पे आ जाएगा बिकॉज जे हमारा बचा हुआ यहां पे आएगा। और इसमें क्या है, इसमें यार अब कौन सा, इसमें कौन सा आइटम है, आखिरी में गैजेट लिखा हुआ है। अच्छा हाँ, गैजेट होगा।
ठीक है, तो ये बन के तैयार हो गया, इजी सा था ना। आज का सिर्फ एक ही क्वेश्चन थोड़ा सा घुमावदार था, बाकी सब तो इजी थे। हाँ, सेकंड क्वेश्चन भी थोड़ा सा ठीक ठीक था, बाकी तीन क्वेश्चंस इजी थे मैं कहूंगा, बाकी दो जो थे वो चैलेंजिंग थे। ओके, शाम वाले सेशन में जरूर आइएगा मॉक पेपर में, ठीक है। अब मैं सोच रहा हूं कि लेवल थोड़ा सा बढ़ाया जाए पजल्स का, तो कल या परसों तक मैं लेवल को थोड़ा सा एक ऊपर लेवल ले जाऊंगा, ठीक है। तो कोशिश कर मेरी यही रहेगी कल से मैं एक लेवल ऊपर लेके जाऊं पजल्स का, ठीक है। अगर फॉलो नहीं किया है then do follow the profile, and if in case आपने Subscription परचेज नहीं किया है then you can purchase a Subscription on the maximum discount, जो कि आप एक बार बात करके पता लगा सकते हैं कि हाँ भाई क्या मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा है, ठीक है। इन केस कॉम्बो ऑफर लेना है एसएससी बैंक रेलवेज का, तो ये ऑफर आपके लिए बेस्ट रहेगा। हाँ, फोर्थ कंफ्यूजिंग था ना, बट एक बार फिर से ट्राई करिएगा, एक बार फिर से ट्राई करिएगा फोर्थ क्वेश्चन को इन केस अगर आपको डाउट आ रहा है। और मेरे तो उम्मीद यही है कि एक बार फिर से ट्राई करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, फिर भी अगर नहीं आता है तो एक बार फिर से मेरे से पूछ लेना, बता दूंगा मैं, या वीडियो सोल्यूशन देख लेना तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। आज का सेशन थोड़ा सा जल्दी हो गया कंप्लीट अपना, ठीक, बट कोई नहीं, कल जो है थोड़े से भारी क्वेश्चन लेके आएंगे तो मजा भी आएगा, ठीक है। ओके, चलो फिर सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much, bye bye, take care, मिलेंगे साढ़े छह बजे, सी या।